हेलो स्टूडेंट्स, आज हम हिंदी व्याकरण का पांचवा पाठ नाम शब्द पढ़ेंगे, जिसमें नाम यानी आप जानते हैं नेम। जैसे कोई भी चीज़ हो तो उसका पर्टिकुलर नेम होता है, उसी से हमारी पहचान होती है। जैसे आप हैं तो आपका भी अलग अलग नाम है बच्चों। इसी तरह से आप बैग लेके आते हो तो बैग एक नाम है, उस पुस्तक का नाम यानी बुक्स का भी एक अलग अलग नेम है। तो इसी तरह से सभी लोगों, वस्तुओं तथा जगहों के कुछ नाम होते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल ये क्लासरूम का पिक्चर दे रखा है यहाँ पे, तो उस कक्षा में कौन कौन है कि देखो अध्यापिका टीचर खड़ी है वो ब्लैक बोर्ड के पास में, तो अब ब्लैक किसके ऊपर लिख रही है कि ब्लैक बोर्ड पे, तो उसका क्या नाम है, टीचर का नाम है अध्यापिका, हिंदी में अध्यापिका। फिर ब्लैक बोर्ड को हिंदी में क्या बोलते हैं, श्यामपट्ट। इसी तरह से कुर्सी, मेज, दीवार घड़ी, अलमारी, पुस्तक, छात्र, ये सारे छात्र बैठे हैं यहाँ पे, छात्र छात्राएं बैठे हैं। तो ये एक क्लासरूम का चित्र है और इसमें पर्टिकुलर एक सभी के अलग अलग से नाम दे रखे हैं। ऊपर देखो पंखा, ये सब चीज़ें आप इन बच्चे बैठे हैं उनके भी अलग अलग नाम होंगे। तो इसी तरह से पुस्तक ले रहे हैं, बैग है इनके पास में, तो ये एक अलग अलग नाम है। कक्षा में उपस्थित प्रत्येक वस्तु का कोई न कोई नाम है, उसी नाम से उसकी पहचान होती है। नीचे कुछ नाम शब्दों के चित्र दिए गए हैं, आइए देखें। तो पहला देखो क्या है, ब्लैक बोर्ड है, हिंदी में हम बोलते हैं इसको श्यामपट्ट। ये हमारा स्कूल है तो स्कूल को विद्यालय, और टीचर को क्या बोलेंगे, अध्यापिका। तो श्यामपट्ट, विद्यालय, अध्यापिका, ये नाम है किनके अलग अलग से जिस जो भी पिक्चर दे रखी है उनके। अब यहाँ कुछ नाम दे रखे हैं जिसमें पक्षियों के, पशुओं के, व्यक्तियों के, शहरों के और वस्तुओं के नाम हैं। उनको हम वन बाय वन रीड करेंगे। फर्स्ट देखो बच्चों, तोता, मुर्गा, कबूतर। आप जैसे ही कोई भी अलग पिक्चर दिखाऊंगी तो आप फटाक से पहचान जाओगे, नहीं नहीं ये तो कबूतर नहीं, ये तो मोर है, क्योंकि हर एक का अलग अलग नाम होते हैं। पशुओं में देखो बच्चों, घोड़ा, कुत्ता, हिरण। व्यक्तियों के नाम में अमिताभ बच्चन, सचिन तेंदुलकर और मदर टेरेसा। शहरों के नाम आगरा, हैदराबाद, दिल्ली। वस्तुओं के नाम गुड़िया, पुस्तक, कार। तो ये सभी अपने अलग अलग से पक्षियों के नाम हैं, पशुओं के, व्यक्तियों के, शहरों के और वस्तुओं के नाम। इसी तरह से हम नेक्स्ट पढ़ेंगे दिनों के नाम, महीनों के नाम, पहाड़ों के नाम, इमारतों के नाम और नदियों के नाम। दिनों यानी डेज, नेम ऑफ डेज। सोमवार सोमवार, मंगलवार, बुधवार, गुरुवार, शुक्रवार, शनिवार, रविवार। तो इस तरह से आपको भी अपने ये नेम जो है अच्छी तरह से लर्न करने हैं बच्चों। सोमवार, मंगलवार, बुधवार, गुरुवार, शुक्रवार, शनिवार, रविवार। महीनों के नाम में जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर। देखो आप बिंदी कहाँ लगी है ये भी ध्यान रखना पड़ेगा आपको। मार्च में देखो र आधा है तो उसको ऊपर ऐसे बनाया गया सी की तरह च के ऊपर। तो ये सब आपको ध्यान रखे, सभी दिनों के नाम और महीनों के नाम भी याद करने हैं। अब पहाड़ों यानी माउंटेन्स, हिमालय, कैलाश, विंध्याचल, ये सारे हमारे माउंटेन्स हैं बच्चों, जिन्हें हम हिंदी में पहाड़ बोलते हैं। तो पहाड़ों के नाम में हिमालय, कैलाश और विंध्याचल। इमारतों यानी मॉन्यूमेंट्स, जामा मस्जिद, हवा महल और चार मीनार। नदियों के नाम में गंगा, यमुना, गोदावरी और सतलुज। इस तरह से ये सारे नाम आपको याद रखने हैं। अब आता है रचनात्मक अभ्यास, यानी प्रैक्टिस करनी है जो आप अपने आप स्वयं करोगे। इन्हीं तीन पशुओं के चित्र चिपकाकर उनके नाम लिखिए। ये आपके ऊपर आप कौन से पशु लेते हो? पशु माने animals, cow, goat, sheep, buffalo, ये सारे में से आपको जो भी अच्छा लगता है, डोंकी, कैमल, आपको जो अच्छा लगता है उन सब में से कोई भी तीन पिक्चर बना देना यहाँ पे, या फिर चिपका देना और उसके नेम नीचे लिख देना। यहाँ पे जगह रखिए, यहाँ पे नेम लिख देना। टर्न करिए पेज। नेक्स्ट है अपना, अपने परिवार के सभी सदस्यों के नाम लिखिए। Do your self, यानी आप अपने आप से लिखेंगे। अपने दादाजी का नाम, अपनी दादी माँ का नाम, मम्मी का नाम, पापा का नाम, यानी दादा, दादी, माँ, पिता, भाई, बहन। तो इन सब के आपको नेम लिखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्ड, दिए गए चित्रों को पहचान कर उनके नाम लिखिए। तो पहला क्या है बच्चों? मोर, हाथी, कबूतर, ऊंट, सेब, आम। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर, नीचे दी गई वर्ग पहेली में अलग-अलग नाम, अलग-अलग प्रकार के नाम छिपे हुए हैं, उन्हें ढूंढकर सही स्थान पर लिखिए। तो इनमें देखिए आप अलग-अलग से मैंने बॉक्स बना रखे हैं, जो जो नाम मुझे मिले हैं। अब आपको इसमें क्वेश्चन दे रखे हैं, उनके अपने को इनमें नेम ढूंढ के लिखने हैं। तो दो फूलों के नाम, तो मुझे जो मैंने ड्रॉ किए हैं उसमें से दो, दो मिले मेरे को। देखो गेंदा और सूरजमुखी।
गेंदा और सूरजमुखी। इसी तरह से दो पशुओं के नाम, बंदरिया और शेरनी। दो फलों के नाम, आम, अमरूद। दो पेड़ों के नाम, बरगद और नीम। दो पक्षियों के नाम, कौवा, तोता। दो वाहनों के नाम, कार, बस। दूध से बनी दो चीज़ों के नाम, पनीर, दही। दो सब्जियों के नाम, मटर, आलू। यानी जो ये वर्ण दे रखे हैं बच्चों, इनको जोड़ करके जो शब्द बन रहे हैं उनमें से कुछ फूल हैं, पशुओं के नाम हैं, फलों के नाम हैं। ये मैंने अलग से हाईलाइट कर दिया, पेंसिल से बॉक्स बना दिए हैं और इनमें से आपने को जो जो मैच हो रहा है उसके नीचे आंसर लिख दिए हैं। ठीक है, तो आप लोग भी अपने पढ़ करके और आंसर लिखिएगा। Thank you dear students.